आपके पास Poco F6, F6 Pro है, कोई भी फ़ोन है, तो यहाँ पे आप ये जो सर्च बार आ रहा है ऐप ड्रॉर में, इसको रिमूव कैसे कर सकते हैं या फिर कीबोर्ड की प्रॉब्लम को कैसे फिक्स कर सकते हैं। तो ये बंद करने के लिए आप स्क्रीन पे टच एंड होल्ड करके रखेंगे, सेटिंग का ऑप्शन आएगा, क्लिक कर लेंगे, मोर के ऑप्शन पे जाएंगे और यहाँ पे इस वाले ऑप्शन को क्लिक कर लेंगे। ऐप ड्रॉर पे ये सिलेक्टेड होना चाहिए। इसके बाद यहाँ पे सजेशन बंद करना है तो इसको बंद कर लेंगे, तो जो भी आप चलाते हैं ना उसको सजेस्ट नहीं करेगा एप्लीकेशन को। यहाँ से कैटेगरी वगैरह सेलेक्ट कर सकते हैं, तो कैटेगरी चाहिए तो ठीक है, अदरवाइज़ बंद कर देंगे। इसके बाद background इसका कैसा रहना चाहिए, ऑटोमेटिक या डार्क या फिर लाइट, तो मैं ऑटो कर दूंगी। इसके ट्रांसपेरेंसी को कम ज़्यादा आप सेट कर सकते हैं, अप्लाई कर लेंगे। और इसके बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता है स्क्रॉल बार का, ओरिजिनल लेआउट छोड़ देंगे इसको और इसे ऑन रखेंगे ताकि कोई नया एप्लीकेशन इंस्टॉल करेंगे तो आपके होम स्क्रीन पे भी वो ऐड ऑन हो जाएगा। और इसको आप छोड़ देंगे और ये वाला ऑप्शन बंद कर देंगे। जो मेन ऑप्शन था ये वाला था, opening app drawer, open search bar after opening app drawer, तो ये बंद कर देंगे ना तो आपका सर्च बार या फिर कीबोर्ड की प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। इसको आप छोड़ देंगे, बैक कर लेंगे। अब आप स्क्रॉल करेंगे ना तो देख सकते हैं ऐप सजेशन भी आपका रिमूव हो गया, बाकी आप स्क्रॉल कर रहे हैं तो कीबोर्ड का प्रॉब्लम भी फिक्स हो गया। ठीक है, तो ऐसे करेंगे ना जब तभी आएगा यहाँ पे सर्च बार पे क्लिक। इसी टाइप की इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए आई बटन पे क्लिक कर लेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।